तो आज मैं आपसे शेयर करूँगी कि मेरे COVID recovery phase का एक normal दिन किस तरीके से जा रहा है, आज मेरा day 24 है, मैं अपना दिन शुरू करती हूँ, ये हल्दी नमक के paste से in the morning, ये मुझे बहुत help करता है, जो mucus है उसको बाहर निकालने में, तो थोड़ी से मैंने या पे हल्दी ली, उ इसके उपर थोड़ा सा गरम पानी पी लिया, और फिर आदे घंटे का ब्रेक दिया, ये जो आदे घंटे का ब्रेक है, इसमें मैं पहले अपनी मॉम के साथ बात करती हूँ, मैं ये मॉम को बाते करने का बहुत शॉक है, और उनने मुझे COVID period में बहुत मिस किया, तो मैं ये सब करने के बाद मैं अब करूंगी गरारे, तो मैं हल्दी नमक की गरारे मॉनिंग में कर लेती हूँ, जिससे मेरा गला काफी बेटर फील करता है, उसके बाद हम प्रेक्वस्ट की प्रिप्रेशन यहां कर रहे हैं, आज पनीर का परांठा बनने वाला है, पनीर बहुत रिच इन प्रोटीन है, और मुझे इस ताइम पर प्रोटीन बहुत खाना है, तो उसकी तयारी हो रही है, और अब Kabir अट चुका है, कभीर आज कल रat को लेट सो रहा है, तो सुबे भी थोड़ा साल लेट उचता है, और ममा को ईस ताइम पर पूरी अटेंशन मिल रही है, एक्स्ट्रा किसेज, एक्स्ट्रा हुग, सब कुछ इस ताइम पे ममा के साथ ही हो रहा है और अब ममा बिल्कुल पूरा दिन बिजी होने वाली है, सिरफ कबीर के साथ तो यहां पे मैं उसकी चंपी कर रही हूँ, उसके बाल बिल्कुल ड्राय हो गए थे, वह किसी से कुछ और नहीं कर रहा था इतने कुछ दिनों से, तो अच्छे से मैं उसके बाद हम दोनों उसकी बात के ले जाएंगे, थैंक्फुली कबीर अबना बात टाइम बहुत एंज कबीर और मैं बात ले चुके हैं और एकदम फ्रेश हो चुके हैं, मैं और कभी साथ में कुछ दिन से बहुत ही जादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं, उसको चाहिए कि ममा उसकी नजरों से बिल्कुल दूर नहीं जाए, हर चीज उसको चाहिए कि ममा ही करे, इन फैक्ट अब उसके अंदर वो खुशी फील कर रहे हैं, सब लोग भी मुझे बोल रहे हैं कि ऐसे लग रहे है कि उसकी बैटरी चाहज होगी है तेरे आने के बाग, सिंस आम वर्किंग राइट नौ आप लोग उसे एक इंपोर्टन अपडेट शेर करती हो, हमारी कम्योंटी में काफी ल उसे यूज भी कर रहे थे हैं और हमें वो बहुत अच्छे लगे इसलिए जब उन्होंने यह लाँच किया तो सवरभ ने इमिजटली इसे और कर दिया, आज आप कबीर को देख रहे थे वो एजेंट अपल फ्रेग्रेंस यूज कर रह था, बट गाइस यह तो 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 फ्रेग्रेंस हैं, एजेंट अपल, ओरिजिनल ओरेंज, सूपर स्ट्रॉबरी, मेजर मैंगो, और ब्रेव ब्लूबरी, यूज थे बट थिंग अबट इस बोड़ी वश इस एक ही बहुत लंबा चल जाता है, आप सिरफ एक कोई साइस अमाउंट लूफा पर डालो और प्रेशनेस फील करते हैं, बच्चे खुद भी, एक अच्छी सी खुश्बू आरही होती है उनसे और एक हाइड्रेशन आपको इनस्टेंटली फील कर सकते हो, इसके जो इंग्रीडियंस है वो भी सारे नाचरल है, जैसे इस वाले कि अगर बात करो तो इसके तीन इंग्री है, दो साल की, तो आप ये अच्छा कासा लंबा टाइम यूज कर सकते हैं, इसका MRP है रुपीस 299, हावेवर गाइस, ममा अथ की वेबसाइट पे सेल लगती ही रहती है, और वो डिफरेंट डिसकाउंट्स निकालते रहते हैं, तो आप हमारा कूपन कोड यूज कर सकते है है, MOMCOM 2021, यह आप उनकी वेबसाइट पे उस करेंगे, तो आपको अडिशनल 20% डिसकाउंट मिल जाएगा, इन प्रॉडक्स का लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप जाके इसे चेकाउट कर लीजेगा, ममा अथ की बात कर रहे हैं, तो दो इंपोर्ट करेंगे, अप का फाइदा ही होता है कि कोई भी सेल हो रही है, कोई भी डिसकाउंट हो तो इसके पार में आपको जल्दी पता जल जाता है, और दूसी चीज में आपको बताना जाओगी कि यह एक इंडियन ब्रांद है, और इस प्रॉड कर रहा है इसमें नोँने प्रॉड 20,000 sanitizers free of course distribute करे हैं, 20,000 cloth masks इन्होंने distribute करे हैं to the covid heroes because obviously जो लोग front line पर work कर रहे हैं, उनकी protection बहुत ही जरूरी है, तो I think as a brand they stepped up and they wanted to contribute during the pandemic which they did, इसके अलावा उन्होंने अभी तक 1 lakh trees plant करे हैं, तो आप लोगो पता होगा कि जब भी आप एक order ममात की website पर प्लेस करते हों, तो वो उस order से एक tree को link करते हैं जो वो plant करते हैं आपके बहाफ पर so that's a very good initiative and apart from that, वो plastic recycling में बलीफ करते हैं, तो अभी तक वो 1135 metric tons of plastic already recycle कर चुके हैं, I think from a goodness standpoint, they have a very good report card and they are doing really well and जब आप इतना community के लिए गरते हो, then I think your brand value only increases because then people start believing in you as a brand, so I think they are doing a very good job in case ममात का कोई देख रहा है हमारा वीडियो तो good job ममात, so guys, this time पर मैं अपना mid morning snack लेती हूँ, जो generally होता है juice का ग्लास पुरा भर के और उसके थोड़ी देर बाद मैं fruits भी खाती हूँ, अब मैं और Kabir यहाँ पर खेलते हैं, आज हम खेल रहे हैं knots and crosses, जो उसकी latest favorite game है, उसको बहुत मज़ा आता है हमें हराने में, but I'm glad कि वो अच्छे से सीख रहा है, इसका concept So guys, यहाँ पर लंज की तयारी हो रही है Saurav, आज फिश बना रहे हैं बहुत टाइम से हम लोग काफी veg खाना ही खा रहे थे, हम सिरफ नॉनवेज सूप के फॉर्म में लेते थे, तो आज सबकाई मन्था फिश खाने का तो यम्मी फिश करी आज यहाँ पर बनने वाला है जो मैं आपको लंज के टाइम पर दिखाऊंगी Meanwhile, Saurav को हम बाहर कंपनी दे रहे हैं हम लोग यहाँ पर खेल रहे हैं Caromboard again, एक बहुती फन इंडोर गेम जो Kabir भी नजॉय करता है तो thankfully हम यह काफी कहलते हैं और साथ में मैं अपने यहाँ पर फूट्स एंजॉय कर रही हूँ जो कि है mango और अनार अनार पोस्ट कोविड वीक्नेस के लिए बहुत ही अच्छा रहता है तो अगर आपको भी हो रहा है तो आप जरूरू टाइक करें So guys, lunch is ready That's a lot of salad That is yummy fish curry made by daddy And daddy, what is this thing? Is it karela? Yeah Okay, that's karela which we all love along with some rice So after lunch, guys, मैं एक डिट गंटा सो गई थी अब उटके हम लोग चाय पीते हैं मैं कोशच करते हूँ कि दिन में बस यह एक बार ही मेरी चाय हो And चाय पीने के आदे पाने गंटे बाद पूरे घर का exercise session होता है तो सब की बारी होती है different exercises, exercise को सिखाने की I think यह बहुत ही अच्छा तरीका है Kabir को engage भी करने का और सब की health के लिए काफी conscious हो गए है हम लोग तो सब लोग घर में ही exercise करते हैं So guys, अब मैं टाइम निकाल के Kabir के साथ थोड़ा learning पे time spent कर रही हूँ जैसे कि आप लोगों को पता होगा बच्चों के इस time पे schools भी बंद हो गए है तो उसकी कोई online classes नहीं हो रही है Plus मेरे COVID period में भी वो पढ़ाई से काफी off हो गया था क्योंकि generally उसको मैं ही पढ़ाती थी तो अब हम कोशिश कर रहे हैं कि हम वापिस on track आ जाएं अभी मैं Kabir को कुछ knowledge book पढ़ा रही हूँ और इसके बाद हम करेंगे phonic sounds जो बहुत अच्छे से कर रहा था बट अभी थोड़ा सा off track हो गया था But he's a very good boy ममा के साथ time spend करना है तो उसको पता है कि मुझे पढ़ाई भी करनी पड़ेगी तो यहां पर वही कर रहा है तो अब Kabir और Saurav अपना मस्ती कर रहे हैं इनकी मस्ती तो चलती रहेगी मैं अभी time पर दिनर कर लूंगी मैं डिनर में खा रही हूँ बहुत जादा थख गए है The good thing that has happened today is that आज मेरे पापा को vaccination लग गया तो उनको अपनी first dose लगी है kovi shield की which is a good thing because इतने टाइम से vaccination का इतना problem चल रहा है Saurav को कहीं slot नहीं मिल रहा है मॉम के लिए कहीं slot नहीं मिल रहा है तो कोशिश करेंगे कि अगले हफते मॉम की भी लगवा दें क्यूंकि 45 प्लस के तो फिर भी थोड़े बहुत slots दिख जाते है but 18 to 44 वाले एज ग्रूप में तो बिल्कुल दिखी नहीं रहा में से लोग पूछे थे कि आपने क्या vaccine लगवा ली तो क्या विख भी थे कोविट से मैंने रहा है तो गवर्मेंट का नेया गाइडलाइन है कि 6 मुंच तक मैं वैक्सी नहीं लगवा सकती हूं सो मेरी वैक्सीन तो होगी थोड़ा लेट लगेगी but आप लोग प्लीज अगर ऐसी जगहों पे रहते हैं जहाँ वैक्सी अवैलेबल है तो जस्ट गो फोर इट अग्सीन डेफिनिटल लगवाईये और तब तक घर में रहिये और सेफ रहिये मैं सिनल लगवाईये से लिएट अग्सीन डेफितल लगवाईये